ये कमरा बहुत छोटा है। बेड और अलमारी रखने के लिए जगह है और स्टडी डेस्क रखने के लिए जगह नहीं मिलती है। मेन बात है कि चलने के लिए भी स्पेस नहीं होता है, इसलिए बच्चे ने हथौड़ा उठाकर इस बेड को तोड़ देते हैं। उसके बाद हम कोने में एक मज़बूत बेड फ्रेम बनाकर ऊपर से मुलायम गद्दा रखेंगे, जिसमें सोने से अच्छी नींद आती है। दीवार के साथ सॉफ्ट पैकेज लगाएँगे और बाहरी तरफ़ रेलिंग लगाएँगे ताकि सोते समय बच्चे नीचे ना गिरे। दोनों ओर बेड साइड में दीवार के साथ टॉप अलमारी बनाएँगे। जिसमें निचले हिस्से में कपड़े को रखने के लिए अलमारी है और ऊपर बच्चे के पसंदीदा खिलौने को रखी जा सकती है और बेड के नीचे एक रोलिंग स्टैंड रखेंगे ताकि बच्चे के पास जितने भी कपड़े हों, वह सभी को लटका सके। दूसरी साइड में एक स्टडी टेबल और बड़ी दराज बनाएँगे और ऊपरी टेबल को बाहर खींचने पर यह एक स्टडी एरिया बन जाता है जिसमें बच्चे पढ़ाई कर सकते हैं। और यह जगह भी नहीं लेगी। बेड के पिछले हिस्से में तीन दराज वाले स्टेप बनाएँगे जिसमें छोटे मोटे कपड़े को रखी जा सकती है। ऊपर बच्चे के लिए एक बड़ा सा बुक सेल्फ बनाएँगे और साइड में खिड़की में पर्दा लगाएँगे, जिससे कमरा खूबसूरत दिखेगा। अंत में इस बच्चे के यूनिक स्टाइल का बेडरूम के नजारे को देखो।